एक गांव में हरि नाम का एक गरीब आदमी रहता था। वो गरीब जरूर था लेकिन बहुत समझदार था। उसके पड़ोस में रागारू राम नाम का एक धनी व्यक्ति रहता था। वो थोड़ा बेशर्म किस्म का आदमी था और ब्याज पर पैसे उधार देता था। जिसे भी ब्याज पर धन देता था, अपनी चालाकी से उसकी जमीन जायदाद हड़प लेता था। एक बार हरि ने अपनी बेटी की शादी के लिए उनसे दो हजार रुपये उधार लिए। कुछ देर बाद सेठ ने उससे पैसे मांगे। हरि ने अनुरोध किया कि उन्हें कुछ और दिन दिए जाएं। ठीक है, सेठ ने कहा। लेकिन कुछ दिन बाद वो फिर आ गया। इस बार भी हरि ने मोहलत मांगी, लेकिन इस बार सेठ को गुस्सा आ गया। मैंने सोचा था कि तुम एक ईमानदार आदमी हो, लेकिन अब मुझे लग रहा है कि मेरी सोच गलत थी। तुम एक नंबर के बेईमान और चालाक आदमी हो। तुम दूसरे लोगों की संपत्ति खाना चाहते हो। अगर मेरे पैसे का सीधा भुगतान नहीं किया गया तो मुझे अपनी उंगली टेढ़ी करनी पड़ेगी। हरि ने कहा, सेठ जी, हिम्मत रखो, मैं आपके पैसे लौटा दूंगा। मैं बेईमान नहीं हूँ। मेरे पास अभी पैसा नहीं है। यदि तुम बेईमान नहीं हो तो मेरे साथ राजा के दरबार में चलो और न्यायाधीश के सामने मुझे लिखकर दो कि तुमने पैसे के बदले अपना घर मेरे पास गिरवी रख दिया है। हरि ने कहा, सेठ जी, दरबार में जाने की क्या जरूरत है? मुझ पर भरोसा करें, मैं आपका पैसा जल्द ही वापस कर दूंगा। लेकिन सेठ ने हरि की बात नहीं मानी। वो अपनी जिद पर कायम रहा कि हरि को दरबार लेकर ही जाना है और दस्तावेज पर हस्ताक्षर करवाने हैं। असल में वो उसका घर हड़पना चाहता था। हरि समझ गया कि उसके मन में क्या है। उसने उसे सबक सिखाने के बारे में भी सोचा और कहा, ठीक है, मैं दरबार जाने के लिए तैयार हूँ, लेकिन वहाँ जाने के लिए मेरे पास न तो पैसा है और न ही घोड़ा, और मेरे पास ठीक कपड़े भी नहीं हैं। सेठ ने कहा, मैं तुम्हें अपना घोड़ा और कपड़े देता हूँ, तुम जाने के लिए तैयार हो जाओ, लेकिन जूते मैं वो सब देता हूँ। कपड़े, जूते, घोड़ा, सब कुछ ले लो और दरबार में चलो। शीघ्र ही उन्हें दरबार में प्रकट होने का निमंत्रण मिला। राजा ने पूछा, क्या बात है महाराज? मेरा दोस्त सेठ पागल हो गया है और चाहता है कि मैं अपना घर उसके नाम कर दूं, इसलिए वह मुझे परेशान कर रहा है। अरे हरि, उसकी बात सुनकर सेठ चौंक गया। तू बताता क्यों नहीं कि तूने मुझसे पैसे लिए हैं? देखो साहब, एक और झूठ, झूठ मैं बोल रहा हूँ या तुम? महाराज, ये पागल हो गया है। कभी कह रहा है कि मैंने इसके पैसे देने हैं, कभी कह रहा है कि मेरा घर उन्हीं का है, यहाँ तक कि मेरा घोड़ा, कपड़े और जूते भी। हाँ हाँ, ये सब मेरा है। जिस घोड़े पर सवार होकर तुम यहाँ आए थे वो मेरा है, तुम्हारे कपड़े, जूते, ये सब मेरा है। अब आप ही बताइए महाराज, हरि ने कहा। लगता है सेठ का दिमाग सचमुच खराब हो गया है, इसे पागलखाने में भेज दिया जाए। जैसे ही राजा ने फैसला सुनाया, सेठ सिर पकड़कर रोने लगा।